नमस्कार, उत्तर प्रदेश में सब ठीक है, एक तस्वीर आपको दिखाता हूँ, तस्वीर नहीं वीडियो दिखाता हूँ, और फिर आप सोचेगा कि कितना ठीक है, बहराई जिले कई वीडियो है, वहाँ पर अहिभागों ने स्कूल भेजना अपने बच्चों को बंद कर दिखाता हूँ, आप सोच सकते हैं क्यों, क्योंकि स्कूल में अबोध बच्चीयों की आवरू नहीं सुरक्षित थी, जरह ये वीडियो अब आप देखिए, बगल में वीडियो आपके चल रहा है, इस वीडियो में जरह स्कूल को देखिए पहले, ये स्कूल कम कोई धार् अस्थल जादे लग रहा है, प्राथविक स्कूल है, प्राथविक विद्याल है, सरकारी स्कूल है, लेकिन बस एक ही एजेंडा है, मुख्यमंत्री का भगवा करण कर दो, ये अभी नहीं ध्यान देना है कि कहीं इस भगवा करण के चकर में धर्म, जिस धर्म को बचाना है उसी धर्म पर धब्बा न लगाने का काम कर बैठे भगवार रंग में लगा हुए प्रात्विक विद्याल है और कुल्सी पर बैठा हुआ यह सिख्छक यह इंचाज सिख्छक है बहराईच के विसेस्वर गंज में सिवपूर बैरागी जगह है वहाँ पर यह प्रात्विक विद्याल है यह सिख्छक अबोध बच्चियों के साथ इसे सर्म नहीं आई यह इनसान के सकल में यह दरिंदा है इसे जरासा भी सर्म नहीं कि अबोध बच्चियों के साथ यह क्या कर रहा है खाबल सिर्फ इतनी नहीं है कि ये अबोध बच्चियों के साथ सर्मनाक कारे कर रहा है मैं क्या सब्द दूँ उसको खबर इसके आगे है वहां से अमरित विचार नाम का एक अख़बार निकलता है उस अख़बार ने इस पूरी ख़बर को छापा ख़बर जब मैंने पढ़ी मैंने अभी पता किया बात किया बहराईज तो बहराईज के अगने पूरो संभाद दाता ने बताया कि इसकी हरकते पुरानी हैं ये सराप पी करके स्कूल में आता है आता था क्लास रूप में इंचार्ज सिक्षक है यह इंचार्ज टीचर प्राथिव बिद्या लेका आ करके सराब पी करके क्लास रूम में कपड़े उतार करके बच्चों के सामने लेट जाता था इसके अलावा मतलब जो भी गलत हरकतें असलील हरकतें होती है सब ये करता था भी बात चुपी नहीं रही अई भागों को पता चली दो महीने पहले अब समझों क्या है दो महीने पहले इस अध्यापक के खिलाफ इस टीचर के खिला बीश से और खंड सिक्षा दिका दी दोनों के पास दलजन भल से ज़यदा अभिभाबकों ने सिकायद दर्ज करवाई और कहा कि इसका ट्रांसफर करवा दीजिए बच्चों को स्कूल हम नहीं भेज पा रहा है कैसे भेजेंगे स्कूल में दरिंदा बैठा हुआ कैसे अपने अबोध बच्चियों को भेज देंगे सिकायद की दो महीने तक इस पर कोई कारवाई नहीं हुए कोई कारवाई नहीं हुए उसके बाद इसका ये वीडियो बनाया देया वीडियो वाइरल होने के बाद सिर्फ डेंटिंग पेंटिंग इस समय सासन प्रसासन सिर्फ एक कला में माहिर है Dainting painting जहां पर Image Daint हटाने का काम Paint कर दो इस पर, polish कर दो, चमका दो Video viral होने के बाद इसे सस्पेंट कर दिया कारवाई हो गई मुकदमे के बारे में पूछा गया तो अख़बार ने लिखा है कि खंड सिप्छा धिकारी कहा रहा है जाच किया जा रहा है वीडियो कर एक जाच की जा रही है, तब मुकदमा दा जोगा, सवाल ये नहीं है, सवाल मेरा ये है, कि दो महीने पहले जब ये सिकायत मिली, कोई मामूली सिकायत नहीं थी, मिटे मिल में दाल कम और पानी जादा की सिकायत नहीं थी, सिकायत थी, घर की लक्षमी का आबरू पचाने की सिकायत थी, अबोध बच्चियां जो पढ़ने के लिए स्कूल जा रही है, बेटी पढ़ाओ के नारा देने वाली सरकार में, जहाँ पढ़ानमंत्री, मुख्यमंत्री, बेटी पढ़ाओ का नारा दे करके बैठे हुएं, वहाँ पर अबोध बेटियां सुरक्षि कैसे माना जा है, आप बताइए, अगर यह वीडियो नहीं आता, तो यह कारवाई होती? दो महीने तक, दो महीने तक क्यों बैठे रहे? बेसिक सिक्षाजिकारी बेस्से को खंड सिक्षाजिकारी को सिकायत के बाद क्यों नहीं कारवाई हुए आप इस्कूल देखिए ये इस्कूल इस्कूल कम लग रहा है भाजपा का दफतर जादे लग रहा है रंग देखिए बैग्राउंड में आप तस्वीरे देखिए दिख रहे होंगी तस्वीरे बैग्राउंड में और वहाँ पर आप ये करके आप करिए रंग में कोई बुराई नहीं है तस्वीरे लगवाईए जो भी इस देश के बड़े लोग हुए उनके तस्वीर लगाने में बुराई नहीं है लेकिन ये करके और वहाँ पर ऐसे कुकर्मियों को दरिंदों को जगह वहाँ पर मिली हुई है वहाँ कुर्सी पर विराजमान है और दो-दो महीने तक सिकायत के बाद आपको जानकारी नहीं हूँ बाद अलग है सिकायत होने के बाद दो महीने तक कारवाई नहीं हुई यही है सच यही है सच बाकि डेंटिंग पेंटिंग करते रहिए और बताते रहिए उत्तरकलेस में सब अच्छा है नमस्कार